How to fix IOB mobile banking OTP not received problem. तो दोस्तों यदि आप जो है अपने IOB मोबाइल एप्लीकेशन, जो आपका मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, इसमें आप OTP रिसीव्ड नहीं कर रहे हो तो दोस्तों ये केस में आपको क्या करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहेगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे OTP रिसीव नहीं करने का दो कारण हो सकता है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपना मैसेज सेटिंग करना होगा, उसके बाद में आपका IOB मोबाइल का परमिशन आपको सेटिंग करना होगा। ये दो वजह से जो है आपको OTP रिसीव नहीं होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे, और सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे ढूंढ लेना है एप्लीकेशन मैनेजर, ठीक है। हर मोबाइल में अलग-अलग नाम से शो होता है, किसी में ऐप्स, किसी में एप्लीकेशन, किसी में इंस्टॉल्ड ऐप्स, किसी में ऐप मैनेजमेंट। तो बेसिकली आपको एप्लीकेशंस पे आना होता है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपको ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको मैसेजेस ढूंढ लेना है। चलिए हम यहाँ पे अपना मैसेजेस ढूंढ लेते हैं। तो ये यहाँ पे मैसेजेस मुझे मिल चुका है। मैसेजेस के ऊपर आपको जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको परमिशन पे जाना है। परमिशन पे जाने के बाद में यहाँ पे आपको एसएमएस जो है, ये परमिशन, फ़ोन और स्टोरेज, ये तीन को अलाउ करना ही करना है। यदि आप ये तीन को अलाउ नहीं करेंगे तब आपको एसएमएस बिल्कुल भी रिसीव नहीं होगा, यानी कि OTP रिसीव नहीं होगा। अभी हमें बैक चले जाना है और हमें ढूंढना है अपना, यहाँ पे हमें ढूंढ लेना है अपना IOB मोबाइल एप्लीकेशन। चलिए फिर से हम सेटिंग्स पे चले जाते हैं। फिर से सेटिंग्स पे जाने के बाद में फिर से हमें जाना है एप्लीकेशन मैनेजर पे। एप्लीकेशन मैनेजर में हम फिर से चले जाते हैं और यहाँ पे हमें ढूंढ लेना है IOB मोबाइल, हमें ढूंढ लेना है। चलिए IOB मोबाइल आ चुका है, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे भी आपको परमिशन पे जाना है। उसके बाद में ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आप अपना मोबाइल बैंकिंग करके देखिएगा, आपका OTP का प्रॉब्लम सारा ख़त्म होके रहेगा, ठीक है। 99% आपका Problem Solved हो जाएगा। फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तब आप अपना बैंक का टोल फ्री नंबर में कॉल करके उन्हें बताइए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, OTP रिसीव नहीं हो रहा है। या फिर दोस्तों आप कभी-कभी सिम की वजह से भी होता है, अपना SIM company toll free number customer care को फ़ोन करके भी आप एक बार पूछिए, वो भी शायद आपको सॉल्यूशन दे दें। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। Thanks for watching.